हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है ये pgt नागरिक शास्त्र का भाग 175 है। तो अगर आप TGT, PGT, ltgrade, GIC और KVS एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, आज का वीडियो 21 नंबर से शुरू होगा। क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन किसी राज्य के विधान परिषद को समाप्त करने के लिए प्राधिकृत है? ऑप्शन ए है संसद, ऑप्शन बी है राज्यपाल, ऑप्शन सी है राष्ट्रपति, ऑप्शन डी है राज्य विधान परिषद का अध्यक्ष। तो आंसर हो जाएगा ए संसद। संसद किसी राज्य के विधान परिषद को समाप्त करने के लिए प्राधिकृत है। ऑप्शन ए सही है। व्याख्या देख लीजिए। राज्य विधानमंडल का दूसरा और उच्च सदन विधान परिषद है। यह एक अस्थायी सदन होता है। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत संसद को किसी राज्य में विधान परिषद को स्थापित करने या समाप्त करने का अधिकार है। इसको समाप्त तो किया जा सकता है किंतु विघटित नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों, क्वेश्चन कई पूछ सकते हैं कि अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में क्या उल्लेखित है। तो अनुच्छेद 171 के तहत संसद किसी राज्य में विधान परिषद को स्थापित करने तथा समाप्त करने का अधिकार दिया गया है। तो संसद को एक सौ उनहत्तर में अधिकार है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। आगे देखते हैं 22 नंबर क्वेश्चन है, कानून संप्रभु का आदेश है, यह कथन किसका है? कानून संप्रभु का आदेश है, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए है लास्की, बी है ऑस्टिन, सी है बेंथम, डी है डाइसी। तो आंसर हो जाएगा लास, ऑस्टिन। ठीक है, ऑस्टिन इसका आंसर हो जाएगा। 22 का आंसर बी हो जाएगा कि कानून संप्रभु का आदेश है, यह कथन किसका है? तो आंसर हो जाएगा ऑस्टिन महोदय का, ऑप्शन बी। व्याख्या देखिए, राज्य का लक्ष्य मानव कल्याण की उचित व्यवस्था करना है। राज्य अपने नागरिकों के जीवन के संचालन हेतु नियमों का निर्माण करता है। राजनीतिक विज्ञान में राज्य द्वारा निर्मित और लागू किए जाने वाले इन नियमों को ही कानून कहते हैं। जॉन ऑस्टिन के अनुसार कानून संप्रभु का आदेश है। तो ऑस्टिन के अनुसार क्या है? कानून संप्रभु का आदेश है। इस कोटेशन को आप कहीं नोट कर लीजिएगा। आगे चलते हैं, 23 नंबर क्वेश्चन है, शक्ति और सत्ता होने चाहिए। शक्ति और सत्ता होने चाहिए। ऑप्शन ए है अन-, अनौचित्यपूर्ण, ऑप्शन बी है औचित्यपूर्ण, ऑप्शन सी है अन्यायपूर्ण और ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो 23 का आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों बी, औचित्यपूर्ण। ठीक है, शक्ति और सत्ता को होना चाहिए औचित्यपूर्ण, ऑप्शन बी आपका सही है। व्याख्या देख लीजिए थोड़ा सा।
शक्ति व्यक्तियों, समूहों तथा भौतिक परिस्थितियों के प्रतिरोध के होते हुए भी स्वतंत्र कार्य करने की क्षमता का नाम है। सत्ता के बिना शक्ति असाध्यात्मक, परिस्थितिजन्य तथा अनिश्चित होती है। तो सत्ता के बिना जो शक्ति है वो असाधनात्मक, अप नहीं सॉरी परिस्थितिजन्य एवं अनिश्चित होती है। मतलब शक्ति अगर सत्ता के लिए सत्ता को बनाए रखना है, सत्ता अगर नहीं रहेगा तो शक्ति क्या है, असाध्यतम और परिस्थितिजन्य एवं अनिश्चित होती है। सच, सत्ता निश्चित, स्पष्ट तथा प्रकट होती है। अतः शक्ति और सत्ता को औचित्यपूर्ण होना चाहिए, मतलब दोनों को सही दिशा में होना चाहिए, सकारात्मक रूप में होना चाहिए, न कि नकारात्मक रूप में। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, 24 का देखते हैं। 10 दिसंबर 1948 की मानवाधिकार की विश्वव्यापी घोषणा में कितने अनुच्छेद हैं? तो कितने अनुच्छेद है दोस्तों? तो 24 का आंसर ए सही हो जाएगा, 30 अनुच्छेद हैं। ठीक है, 10 दिसंबर 1948 की मानव अधिकारों की विश्वव्यापी घोषणा में कितने अनुच्छेद हैं? तो आंसर ए सही हो जाएगा, 10 अनुच्छेद, अरे 30 अनुच्छेद है, ऑप्शन ए सही है। व्याख्या देखिए, 10 दिसंबर 1948 को संयुक्त राष्ट्र महासभा में विश्व मानवाधिकार घोषणा पत्र जारी करते कर प्रथम बार मानवाधिकार व मानव की बुनियादी मुक्ति पर घोषणा की गई। वर्ष 1950 में संयुक्त राष्ट्र ने हर वर्ष 10 दिसंबर की तिथि को मानवाधिकार दिवस तय किया है। इसी तिथि को 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है दोस्तों, तो इसको नोट कर लेंगे। मानवाधिकारों की घोषणा में कुल 30 अनुच्छेद हैं। तो कितने अनुच्छेद थे? तो कुल 30 अनुच्छेद हैं। भारत में 28 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे से मानव अधिकार कानून अमल में लाया गया। तो भारत में 28 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को मानव अधिकार कानून को अमल में लाया गया, इसको आप याद रखेंगे। आगे चलते हैं, 25 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्न में से कौन एक आलेख अधिकारी को अपने कर्तव्यों के निष्पादन का निर्देश देता है? तो कौन देता है? तो परमादेश देता है। ठीक है, तो परमादेश एक आलेख है जो अधिकारी को अपने कर्तव्यों के निष्पादन का निर्देश देता है। ऑप्शन बी आपका सही है। व्याख्या देख लीजिए। परमादेश से तात्पर्य है कि हम आदेश देते हैं। परमादेश का क्या तात्पर्य है कि हम आदेश देते हैं। इसके तहत न्यायपालिका द्वारा किसी व्यक्ति, लोक पदाधिकारी, अधीनस्थ न्यायालय, सरकार या नियम को, निगमन को उनके विविध सांविधिक या लोक कर्तव्यों को करने का या अवैध रूप से न करने का आदेश किया जाता है। इस रिट का प्रयोग ऐसे अधिकारियों को आदेश देने के लिए किया जाता है जो सार्वजनिक कर्तव्यों को करने से इनकार या उपेक्षा करता है। आगे चलते हैं दोस्तों, 26 नंबर क्वेश्चन है, राजनीतिक विज्ञान का आरंभ और अंत राज्य के साथ होता है, यह किसने परिभाषित किया है? ऑप्शन ए है गार्नर, बी है कैटिल गैटिल, सी है गिलक्राइस्ट और डी है बोदा। तो आंसर हो जाएगा गार्नर महोदय ने यह कथन क्या है कि राजनीतिक विज्ञान का आरंभ और अंत राज्य के साथ होता है, ये किसने कहा है? तो गार्नर महोदय ने कहा है। व्याख्या देखिए, राजनीतिक विज्ञान का आरंभ और अंत राज्य से होता है, यह विचार गार्नर ने प्रकट किया है। राजनीतिक विज्ञान समाज का वह अंग है जिसके अंतर्गत मानवीय जीवन के राजनीतिक पक्ष का और जीवन के इस पक्ष से संबंधित राज्य सरकार तथा अन्य संबंधित संगठनों का अध्ययन किया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये सब व्याख्या। आपको अच्छा लगे तो दोस्त लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों कमेंट कर में थोड़ा कमेंट कर कर गलती या प्रोत्साहन जो भी है जरूर किया करिए। अगर गलती कहीं त्रुटियां आपको दिख रही है तो त्रुटियों को जरूर बताया करिए, जिससे में कि उससे उसको सुधारा जा सके। आगे चलते हैं दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का निर्वाचन प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का निर्वाचित प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष कौन था ये बताना है। प्रथम यूरोपीय तो वो थे आपके बी हो जाएंगे, जॉर्ज यूले थे, ठीक है। संस्थापक जो थे वो ओ ए ओ ह्यूम थे, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। महिला में जो पहली महिला अध्यक्ष बनी थी वो थी एनी बेसेंट। अगर पूछा जाए पहली महिला और भारतीय पूछा जाएगा तो सरोजिनी नायडू बता देंगे, ठीक है। पहली महिला जो थी वो एनी बेसेंट थी और भारतीय महिला जो पहली अध्यक्ष बनी थी कांग्रेस की वो सरोजिनी नायडू थी, ठीक है, सरोजिनी नायडू। इसको आप याद रखिएगा, ठीक। तो इसको आप जरूर याद रखिए। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का निर्वाचित प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष कौन था? तो जॉर्ज यूले थे। ऑप्शन बी आपका सही है। व्याख्या देखिए, 28 दिसंबर 1985 को मुंबई स्थित गो गोकुलदास तेल तेजपाल संस्कृति विश्वविद्यालय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर उन्नीस सॉरी 28 दिसंबर अठारह को कहाँ की गई थी? तो बंबई में हुई थी। और इसके बाद किस स्थान पे हुआ था? तो गोल गोकुल दास तेजपाल संस्कृति विद्यालय में, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योम चंद्र बनर्जी थे। डब्ल्यू सी बनर्जी बोला जाता है इनको, डब्ल्यू सी बनर्जी या यू यू मेस चंद्र बनर्जी। इसके जो स्थापित करने का जो श्रेय दिया जाता है वह एलन ऑक्टोविन ह्यूम या ए ओ ह्यूम भी इनको बोला जाता है। तो इन्होंने स्थापना की थी, इसके संस्थापक थे ए ओ ह्यूम, जिसका फुल फॉर्म यही है एलन ऑक्टोविन ह्यूम। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष जॉर्ज यूले थे। उन्होंने 1888 में कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। कब की थी? तो 1888 में। आगे चलते हैं 28 नंबर क्वेश्चन, सामाजिक समझौता के सिद्धांत के साथ संप्रभुता राज्य की अवधारणा को किसने संयुक्त किया? क्वेश्चन है, सामाजिक समझौता के सिद्धांत के साथ संप्रभु राज्य की अवधारणा को किसने संयुक्त किया? ऑप्शन ए है मार्क्स, ऑप्शन बी है हाब्स, ऑप्शन तीन सी है लाक, ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो 28 का आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका बी सही हो जाएगा, हाब्स। आपका बी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा, हाब्स महोदय ने कहा है। व्याख्या देख लीजिए। सामाजिक समझौता के सिद्धांत के साथ संप्रभु राज्य की अवधारणा को हाब्स ने संयुक्त किया था। सामाजिक समझौता सिद्धांत के साथ संप्रभु राज्य की अवधारणा को हाब्स ने क्या किया था? संयुक्त किया था। हाब्स के अनुसार राज्य की स्थापना का केवल एक ढंग है और वह है समस्त व्यक्तियों का अपनी समस्त शक्तियों को एक व्यक्ति या व्यक्ति समूह के प्रति समर्पित कर देना, ऐसा हाब्स का मानना था। आगे देखते हैं 29 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार किन अनुच्छेदों के द्वारा प्रदान किए जाते हैं? तो शोषण के विरुद्ध अधिकार किस अनुच्छेद के तहत प्रदान किए जाते हैं दोस्तों, ये बताना है। अनुच्छेद 16 से 20 तक या अनुच्छेद 23 से 24 तक या अनुच्छेद 25 से 28 तक या अनुच्छेद 29 से 30 तक। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका दोस्तों? अनुच्छेद 23 से 24 तक। भारतीय संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार किन अनुच्छेदों के द्वारा दिया जाता है? तो अनुच्छेद है 23 से 24, ठीक है, 23 से 24, इसको आप याद रखेंगे। व्याख्या देख लीजिए। अनुच्छेद 23 व 24 के अंतर्गत शोषण के विरुद्ध मूल अधिकार प्रदान किए जाते हैं। दोस्तों वैसे हमारे जो मूल अधिकार हैं वह छह हैं, पहले कितने थे? सेवन थे, जिसमें संपत्ति का मौलिक अधिकार था, संपत्ति का अधिकार जिसको बयालीस चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा हटा दिया गया, जो सातवां था उसको हटा दिया गया। अब हमारे पास सिक्स ही बचे हैं। जो संपत्ति का अधिकार है वो तीन ए के अनुच्छेद में अब रख दिया गया है, कानूनी अधिकार प्रदान कर दिया गया है संपत्ति के अधिकार को। तो इसको आप याद रखेंगे। व्याख्या देख रहे थे हम लोग। अनुच्छेद 23 व 24 के अंतर्गत शोषण के विरुद्ध का मूल अधिकार प्रदान किया गया है। अनुच्छेद 23 मानव दुर्व्यवहार, बलाश्रम आदि प्रतिषेध करता है। जो 23 है उसमें मानव के साथ दुर्व्यवहार या दुर्व्यापार जो होता है उसको, और बलात् श्रम, अगर बालक है उसके साथ श्रम किया जाता है, मतलब उनके साथ छोटा चौदह से कम उम्र का बालक है तो वैसा अगर उनसे काम करवाया जा रहा है तो ये क्या है, प्रतिषेध करता है। तो ये कौन सा प्रतिषेध करता है, तो अनुच्छेद तेईस करता है। आगे है अनुच्छेद 24 के अंतर्गत कारखानों में आदि में बालकों के नियोजन पर रोक लगाया गया है। खदान और फैक्ट्रियों आदि में 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को काम करने पर रोक है। तो ये सब अनुच्छेद जो है बलाश्रम और इसके आदि को प्रतिषेध करता है। मानव के साथ आप दुर्व्यवहार नहीं कर सकते हैं, बलाश्रम बलात्श्रम आदि पे प्रतिषेध करता है। तो यह है तेईस इसमें। और जो है पूर्ण रूप से जो कारखानों में आदि में फैक्ट्रियों में बालक को नियोजित नहीं करना है, उन पे जो रोक लगाने का काम कर रहा है वो अनुच्छेद 24 कर रहा है। और खदान और फैक्ट्रियों में भी जो बात कर रहा है कि 14 वर्ष से कम बच्चे जो आयु के हैं उनको आप नहीं लगा सकते हैं, तो ये भी 24 में दिया गया है। तो इन दोनों को याद रखेंगे। यहाँ से क्वेश्चन आपका पूरा पूरा आने की संभावना है दोस्तों, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ प्रतिनिधित्व करता है। तो तीन सौ अड़सठ क्या प्रतिनिधित्व करता है दोस्तों, तो आंसर आपका हो जाएगा सी, ठीक है, संशोधन की प्रक्रिया। आंसर आपका सी सही हो जाएगा। अनुच्छेद अड़सठ संशोधन की प्रक्रिया का प्रतिनिधि करता है, सी ऑप्शन सही है। व्याख्या देखिए, भारतीय संविधान का भाग 20 अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संविधान संशोधन से संबंधित है। जो भारतीय संविधान का भाग 20 है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ संविधान संशोधन से संबंधित है। भारत में संविधान संशोधन की शक्ति संसद को है। संविधान में संविधान में संविधान संशोधन के लिए तीन प्रकार की प्रक्रियाओं का प्रावधान किया गया है। भारतीय संविधान में संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। तो संशोधन की प्रक्रिया कहाँ से लिया गया है, तो आंसर हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। तो दोस्तों ये थे आपके टोटल 10 क्वेश्चन जो आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण साबित होंगे।
दोस्तों, एक कैसा लग रहा है वीडियो? अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, आप लोग देखते हैं वीडियो लेकिन कमेंट नहीं करते हैं। थोड़ा सा हौसला बढ़ाने के लिए आप लोग गलत या सही कमेंट कर दे दोस्त, जिससे कि हौसला और अफजाई हो और वीडियो बनाने का मन करे। और आप लोग कुछ सजेशन दे सकते हैं, सजेशन नहीं देंगे, हौसला नहीं बढ़ाएंगे तो फिर वीडियो बनाने में मज़ा नहीं आता है। तो दोस्तों नमस्कार, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मन लगाकर पढ़ते रहिए, यही कामना के साथ कल मिलते हैं हम लोग दोबारा।